हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके और हमारे इस YouTube channel tech big bro में, और मैं हूं सत्यम कुमार। तो आज आपको मैं एक बहुत ही अमेजिंग और इंटरेस्टिंग फ़ोटो एडिटिंग ऐप के बारे में बताने वाला हूं, जिस ऐप को देखकर आप बहुत ही हैरान हो जाएंगे। तो आज आपको मैं Picsapp photo editor app के बारे में बताने वाला हूं। तो देखिए, पहले आपको इस ऐप को डाउनलोड करना होगा, तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ से जाके आप इसे डाउनलोड कर लें। और डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर देखें, आप इस वीडियो को पूरा देखने के लिए इस वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के पास शेयर कर दें और नीचे आ रहे रेड कलर के बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर दें ताकि इसी तरह के न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो देखिए, यहाँ पर हमारे पास है pics app, तो इसको पहले यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ। और देखिए, ओपन करने के बाद आपको जितने भी परमिशंस मांगेंगे सबको अलाउ करके ओके कर देने और आपके पास कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको पांच ऑप्शंस मिलेंगे। तो देखिए, यहाँ पर पांचों ऑप्शंस है। तो यहाँ से आप ऐड को कट कर दीजिए, आपको ऐड आएंगे तो यहाँ पर कट कर दीजिए। तो यहाँ पर देखिए, मैं पहले एडिट पर क्लिक करता हूँ और देखिए यहाँ पर मेरा ऑप्शन आ गया कैमरा और गैलरी। तो यहाँ देखिए, मैं अपने गैलरी से एक इमेज ले लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, मैं अपने कैमरे से एक इमेज, अपने गैलरी से एक इमेज ले लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, मैं अपने गैलरी को खोल लिया और देखिए यहाँ पर खोलने के बाद यहाँ से मैं अपने एक इमेज को ले लेता हूँ। तो देखिए, इस इमेज को यहाँ पर ले लेता हूँ और इस इमेज को लेने के बाद यहाँ पर देखिए आपको कुछ इस तरह का आएगा। तो यहाँ पर देखिए, इसे बैक कर दीजिए और देखिए यहाँ पर बैक करने के बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो देखिए यहाँ पर आप इस तरह का देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर देखिए इस तरह का सिंपल कर सकते हैं या इस तरह का भी रख सकते हैं। तो देखिए मैं इस तरह का रखता हूँ और देखिए आपको यहाँ पर आपको मिल जाएगा स्केच का ऑप्शन। तो स्केच पर क्लिक कीजिए और देखिए यहाँ पर आप अपने फ़ोटो का भी स्केच बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं स्केच पर क्लिक किया और देखिए यहाँ पर मेरा स्केच बन गया। तो आप इस तरह का किसी भी कलर में किसी भी टाइप से बना सकते हैं और इस तरह का स्केच बनाकर अपने दोस्तों को दिखाकर बहुत ही हैरान कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए और देखिए यहाँ पर आपका टूल्स का ऑप्शन मिलेगा। तो टूल्स पर आइए और देखिए यहाँ से आप रोटेट कर सकते हैं। देखिए यहाँ से आप चारों तरफ रोटेट कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर आप मैजिक में आइए और देखिए मैजिक में आने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इफेक्ट्स मिल जाएंगे।
यहाँ पर आप कुछ अच्छे तरह से लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपका कुछ इस तरह का चलेगा और देखिए इस तरह का चलने के बाद इसे पूरा यहाँ पर सौ होने दीजिए और देखिए सौ होने के बाद इसे आप यहाँ पर कम भी कर सकते और ज़्यादा भी इसी तरह के आप सभी में कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपका कुछ हर बार इस तरह का चलेगा और आप इस तरह का करके अपने फ़ोटो को एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरा इस तरह का हो रहा है। तो फिर देखिए यहाँ पर मेरा इस तरह का हो गया। तो आप किसी भी पिक्चर को कर सकते हैं, आपको कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं बैक आ जाता हूँ और देखिए यहाँ पर बैक आने के बाद ये ऐड को क्लोज कर देना है। तो यहाँ पर देखिए सभी ऐड को आप पहले कर कट कर दीजिए और कट करने के बाद देखिए यहाँ से बैक आइए और देखिए फिर यहाँ पर आपको नीचे में स्टिकर का ऑप्शन मिलेगा। तो स्टिकर पर क्लिक कीजिए और देखिए स्टिकर पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे स्टिकर्स मिलेंगे। आप यहाँ से किसी भी स्टिकर को लगा सकते और देखिए यहाँ पर आपको अलग अलग कैटेगरी में भी मिल जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मेरे बहुत सारे स्टिकर्स हैं, तो यहाँ से आप किसी भी स्टिकर को लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इतने सारे, तो यहाँ पर मैं किसी भी स्टिकर को लगा सकता हूँ। तो देखिए आपको यहाँ पर इसी तरह के बहुत सारे स्टिकर्स मिलेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं इस तरह से बहुत सारे स्टिकर्स में किसी भी स्टिकर को लगा सकता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं एक स्टिकर को ले लिया और देखिए इस स्टिकर को आप कहीं भी सेट कर सकते हैं, इसे छोटा बड़ा और रोटेट भी कर सकते हैं आपको जहाँ पर सेट करना है। तो देखिए इसको यहाँ पर मैं सेट कर देता हूँ और सेट करने के बाद देखिए आपका यहाँ पर बैकग्राउंड का ऑप्शन मिलेगा, तो बैकग्राउंड पर क्लिक कीजिए और देखिए यहाँ पर आप किसी भी ऑप्शन में एक में क्लिक कर लीजिए। और देखिए एक में क्लिक करने के बाद आपके यहाँ पर बैकग्राउंड बहुत सारे बैकग्राउंड्स खुल जाएंगे। तो यहाँ पर आप किसी भी बैकग्राउंड को लगा सकते हैं। तो देखिए इस तरह का आप किसी भी बैकग्राउंड को लगा सकते हैं, आपको जो भी अच्छा लगेगा आप वो यहाँ से लगा सकते हैं। तो देखिए मैं इसको लगा दिया और देखिए यहाँ पर आपको और स्क्रॉल करना है इस साइड और देखिए स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर क्रॉप का ऑप्शन मिलेगा, तो क्रॉप पर क्लिक कीजिए और देखिए इस फोटो को भी आप काट सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं इस पिक्चर को कट कर दिया और देखिए यहाँ पर पिक्चर कट करने के बाद आपका कुछ इस तरह का हो जाएगा और आप इसे कहीं भी सेट कर सकते हैं। तो इसे देखिए यहाँ पर मैं सेट कर देता हूँ और सेट करने के बाद देखिए आपका यहाँ पर ये कुछ ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर क्लिक कीजिए और देखिए इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप इफेक्ट्स लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको बहुत सारे इफेक्ट मिलेगा, तो यहाँ पर आप किसी भी इफेक्ट को लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारे इफेक्ट इसी तरह के मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप किसी भी फ़ोटो में अपने किसी भी इफेक्ट को लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको इस तरह का भी मिलेगा, तो यहाँ से आप किसी में भी कोई भी इफेक्ट लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं एक इफेक्ट को लगाता हूँ और देखिए यहाँ पर इस इफेक्ट को लगाने के बाद फिर इसी पर क्लिक कीजिए और देखिए आप यहाँ से इसे कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी बढ़ा सकते हैं।
और देखिए इसे अगर यहाँ पर नहीं रखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको नन का ऑप्शन मिलेगा, तो नन पर क्लिक कीजिए। और देखिए यहाँ पर क्लिक करने के बाद एडजस्ट पर आइए, एडजस्ट में, और देखिए यहाँ पर आप इसे लाइट भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको यहाँ पर मिल जाएगा ब्राइटनेस, तो इस तरह का आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट, इसी तरह के आपके यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दिए हैं, तो आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। और देखिए कम ज़्यादा करने के बाद ऊपर में अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा, तो अप्लाई पर क्लिक कीजिए। और देखिए अप्लाई पर क्लिक करने के बाद फिर आपका ऐड आएगा, तो इस तरह का कट कर दीजिए। और कट करने के बाद देखिए आपका इस तरह का यहाँ पर आएगा एफएक्स का, तो एफएक्स पर क्लिक कीजिए। और देखिए एफएक्स पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का और भी बहुत सारा ऑप्शंस मिलेगा, तो यहाँ से आप किसी भी ऑप्शन को लगा सकते हैं। और देखिए यहाँ पर आपको टेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर देखिए आपको टेक्स्ट का ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। और देखिए टेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, तो देखिए यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टेक्स्ट। तो देखिए यहाँ पर ये लिखने के बाद यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर देखिए यहाँ पर इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर अलग-अलग फॉन्ट्स भी लगा सकते हैं। आपको जो फॉन्ट अच्छा लगता है आप यहाँ से लगा सकते हैं। आपको यहाँ पर इसी तरह के बहुत सारे फॉन्ट दिए हैं, तो यहाँ से आप किसी भी फॉन्ट को लगा सकते हैं। तो देखिए मैं इस फॉन्ट को लगा देता हूँ और यहाँ पर आपको कलर का ऑप्शन मिलेगा, तो कलर पर आइए और देखिए यहाँ पर आप टेक्स्ट के किसी भी कलर को चेंज कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर टेक्स्ट के किसी टेक्स्ट को किसी भी कलर में सेट कर सकते हैं, आपको जो भी अच्छा लगता है आप उसे सेट कर दीजिए। तो यहाँ पर देखिए मैं इसे रेड में सेट कर देता हूँ। और देखिए यहाँ पर इसमें आइए, तो यहाँ पर देखिए आप इसे बैक में भी सेट कर सकते हैं, आपको जो भी कलर सेट करना है। तो यहाँ पर देखिए इसको मैं हटा देता हूँ और देखिए आपको यहाँ पर ये ऑप्शन मिलेगा, तो इससे आप अपने टेक्स्ट को बीच में और राइट और लेफ्ट सेट कर सकते हैं। और देखिए फिर इस पर क्लिक कीजिए और इसको आप कहीं भी एडजस्ट कर सकते हैं, छोटा बड़ा करके। तो इस तरह का आप लिख के कहीं भी इसे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसको मैं यहाँ पर सेट कर देता हूँ। और देखिए यहाँ पर सेट करने के बाद आपका इस तरह का कुछ हो जाएगा। और देखिए फिर यहाँ पर होने के बाद आपको इस तरह का यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक कीजिए। और देखिए आपके यहाँ पर सेव होने का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आप इसे सेव कर सकते हैं। Instagram में पोस्ट, फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम कहीं भी पोस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसको मैं अपने गैलरी में सेव कर लिया। और देखिए गैलरी में सेव करने के बाद यहाँ से आप बैक आइए और देखिए यहाँ पर बैक आने के बाद यहाँ पर पूरा बैक आ जाइए शुरू में जहाँ थे। और देखिए यहाँ पर बैक आने के बाद आपको एग्जिट का ऑप्शन मिलेगा। और देखिए इसी तरह के आपको यहाँ पर कॉलेज फ़ोटो बनाने के ऑप्शन मिलेंगे। और देखिए यहाँ पर आपको ड्रेप का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करके फिर आप अपने गैलरी से किसी भी इमेज को ले लीजिए। तो देखिए यहाँ पर मैं फिर एक इमेज को अपने इमेज को ले लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर इमेज लेने के लिए यहाँ पर आपको सिंपल एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है।
आपको जो भी इमेज लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैं फिर एक इमेज ले लिया और देखिए यहाँ पर इमेज लेने के बाद फिर आपका कुछ इस तरह का आएगा। तो यहाँ से इसे कट कर दीजिए और देखिए इसको जितना क्रॉप करना चाहते हैं आप इसे उतना क्रॉप कर दीजिए और यहाँ पर ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आप इसे कर सकते हैं इस तरह का। तो देखिए आपका कुछ इस तरह का होगा और देखिए इस तरह आने के बाद आपको यहाँ पर इस तरह के ऑप्शंस मिलेंगे, तो आप इसे सेट कर सकते हैं। तो देखिए आपका इस तरह का बहुत सारा ऑप्शंस मिलेगा, तो आप इस तरह का कहीं भी सेट कर सकते हैं, आपको जो भी सेट करना है। तो देखिए यहाँ पर आप इस तरह का कोई भी सेट कर सकते हैं। और देखिए आपको यहाँ पर बैकग्राउंड का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर देखिए आप इस तरह का बैकग्राउंड सेट करके देखिए आपका कितना अच्छा कट गया। और देखिए आप इस तरह का सेट कर सकते हैं, आपको बैकग्राउंड में कोई भी कलर आप सेट कर सकते हैं। और देखिए अभी आपका यहाँ पर होली आ रहा है, तो आप इस तरह का कोई भी सेलेक्ट करके अपने फ़ोटो को बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह का मैं बना दिया और आप इसे कहीं भी एडजस्ट करके सेलेक्ट करके फ़ोटो को रख सकते हैं। और देखिए यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर लास्ट में देखिए स्टिकर का ऑप्शन मिलेगा, तो स्टिकर पर क्लिक कीजिए। और देखिए यहाँ पर भी आपको बहुत सारे स्टिकर्स इसी तरह के मिल जाएंगे। तो यहाँ पर स्टिकर मिलने के बाद किसी भी स्टिकर को लगा सकते हैं और आप इस तरह के फ़ोटो सेलेक्ट करके लगा सकते हैं। और देखिए इस तरह का सेलेक्ट करने के बाद अप्लाई पर क्लिक कीजिए और आपका फिर इस तरह का देखिए कंटिन्यू एडिटिंग पर आएगा और सेव टू गैलरी। तो यहाँ पर मैं अपना गैलरी में इसे सेव कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा, तो सेव पर क्लिक करके आप इसे भी अपने गैलरी में सेव कर लीजिए। और देखिए यहाँ पर सेव करने के बाद सब कैंसिल कीजिए और देखिए यहाँ पर इसे भी कट कर दीजिए। और देखिए यहाँ पर इसे कट करने के करने के बाद आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर एक गुलाबी कलर में ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक कीजिए। और देखिए इस पर क्लिक करने के बाद अपने गैलरी से एक इमेज को ले लीजिए। तो यहाँ से देखिए मैं एक इमेज को पहले अपने गैलरी से ले लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैं अपने गैलरी में आ गया और देखिए यहाँ पर गैलरी में आने के बाद मैं अपने एक किसी भी इमेज को ले लूँगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा एक इमेज यहाँ पर मैं अभी अपने एक इमेज को ले लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर ये कुछ दिख रहा है इस तरह का, तो आप देख सकते हैं आपका यहाँ पर इस तरह का गैलरी खुल जाएगा। और यहाँ से फिर आप एक किसी भी इमेज को ले लीजिए। तो यहाँ पर देखिए मैं अपने एक इमेज को ले लेता हूँ। तो देखिए इस इमेज को यहाँ पर लेने के बाद आपका कुछ इस तरह का आएगा, तो इसे भी कट कर दीजिए। और देखिए यहाँ पर मैं इसे कट कर दिया और आपका इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो आप यहाँ पर इस तरह से आपको इसी भी तरह का कोई भी सेट कर सकते हो और आपका बैकग्राउंड का ये खुद ही सेलेक्ट कर लेगा। और देखिए आपको इस तरह का बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा और आप इसे बड़ा छोटा भी कर सकते हैं।
आपको जैसा ये सेलेक्ट करना है। तो देखिए यहाँ पर आपको इस तरह के बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। तो यहाँ से आप इस तरह में से कोई भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको इसी तरह के बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। तो यहाँ से आप इसमें कोई भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको लगा देता हूँ और इसको लगाने के बाद देखिए इसको कुछ यहाँ पर इस तरह का बड़ा कर देता हूँ। और देखिए यहाँ पर आपका बैकग्राउंड का ऑप्शन मिलेगा, तो बैकग्राउंड पर क्लिक कीजिए और देखिए यहाँ पर ऐड को कट कर दीजिए। और ऐड कट करने के बाद आपके बहुत सारे बैकग्राउंड्स आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप किसी भी बैकग्राउंड को एक को सेलेक्ट कर लीजिए, आपको जो बैकग्राउंड अच्छा लगता है तो इसको मैं सेलेक्ट कर लिया। और देखिए फिर आप इसको यहाँ पर एक यहाँ पर आइए और इसको सेलेक्ट कीजिए और देखिए आप इसे भी अपने चेहरे को भी आप कुछ अलग टाइप से कर सकते हैं। तो देखिए आपको कुछ इस तरह का मिल रहा है। तो आप इस तरह में से किसी भी तरह का सेट कर सकते हैं। तो इस तरह का मैं सेलेक्ट कर लिया और देखिए इस तरह का सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको ब्लर का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए आप अपने बैकग्राउंड को ब्लर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं अपने बैकग्राउंड को ब्लर कर दिया और फिर देखिए इसे मैं अच्छा कर दिया। तो आप भी इस तरह का कर सकते हैं। और फिर यहाँ पर इसी तरह से सेव पर क्लिक कीजिए और सेव पर क्लिक करके अपने गैलरी में इसे सेव कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको सेव कर लेता हूँ। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट करें और अपने दोस्तों के पास शेयर कर दें। तो फिर मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में।